डबलू एचो की लेटेस्ट ब्रीफिंग एनुसार चाइना में कोरना वाइरस अब थमने लगा है कुछ दिनों से चाइना में एक भी कोरना वाइरस का नया के सामने नहीं आया और जहां 80,000 से जादा लोग संक्रमित थे जिन में से 70% की करीब लोग ठीक हो चुके हैं ये खबर चाइना के लिए भले ही अच्छी खबर हो लेकिन अब इस वाइरस ने चाइना के बाहर 120 देशों में अपना घर बना लिया है चाइना ने तो निपट लिया लेकिन अब पूरी दुनिया के नजर दुनिया के दूसरे सबसे जादा पॉपुलेशन वाले देश भारत पर है भारत में हर रोज 15 से 20 नए मामले वाइरस के सामने आ रहे हैं भारत में अभी तक ये वाइरस केवल बाहर के देशों से आए होई लोगों में मिल रहा था पर अभी देश के अंदर भी लोग आपस में संक्रमित होने लगे हैं पहले बस एक दो राज्य से ही कोरणा के पेशेंट्स मिल रहे थे लेकिन अभ भारत में भी 12 राजियों में कोरणा फैल चुका है हाल ही में पूने में दो नए केस सामने आए हैं महराश्ट और करनाटका में 3-3 नए केस positive test पाए गए हैं और केरिला में 6 नए confirmed केस सामने आए हैं इसी के साथ भारत में कोर्णा वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 62 हो गई है। सबसे बड़ा सवाल ये उतता है कि साथ ही तो कह रहे हैं इसका कोई इलाज नहीं है और साथ ही इसके बिल्कुल उलट कि साथ हजार से जादा लोग ठीक होकर वापस घर जा चुके हैं। ये क्या मामला है? ये गूती सुलजाने से पहले मेरे चानल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके सपोर्ट के बिना ये अवेरनेस वीडियो बनाना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये बिल्कुल सही खबर है कि साथ हजार से जादा लोग इलाज करवा के घर जा चुके हैं। केरल में भी तीन लोगों का इलाज किया गया था। एक्चुली बात ये हैं इसमें सिम्टोमाटिक बेस्ट सपोर्टिव थेरपी से इलाज होता है। अगर किसी इंसान में कोरोना जल्दी डिटेक्ट हो जाए, तब तक वाइरस बॉड़ी ओर्गन्स में जादा नहीं फैल पाता। तो जो भी अविलेबल एंटीडॉट है, जो लोगों पर अच्छे रिजल्ट्स ला रही है, उनसे उनका इलाज किया जाता है। जब कोरोना वाइरस फेफडे और हार्ट तक फैल जाए, तो HIV, AIDS की लोफिनावेर और रिटोनावेर ड्रक्स के कॉम्बिनेशन से इलाज किया जाता है। जैपूर में दो मरीजों पर इसी ड्रक्स के कॉम्बिनेशन से इलाज चल रहा है। अगर चाइना कर सकता है तो बागी देश भी कर सकते हैं, बस भारत को भी चाइना की तरफ प्रिप्रेइडनेस और टफ डिसीजन्स लेने पड़ेंगे। के इंद्य सरकार और राजे सरकारों को कमर कस्मी होगी। कोरना से अवेर रहना, जागरुक रहना ही सबसे बड़ा बचाव है। और अगर हलका सा भी संदे है, तो डॉक्टर को तुरंत कंसल्ट किया जाए। पिछले कुछ दिनों में जब भी आपने किसी को कॉल किया होगा, तो कोरना वाइरस की जागरुकता के बारे में आपको रिंग टोन सुनाई दी होगी। सरकार अवेरनेस के लिए कई कदम उठा रही है, क्योंकि बहुत सारी रियूमर्स अफ़ाएं फैल रही है। आप प्लीज इनसे बचिये। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आईसोलेशन क्या है। आईसोलेशन यानि मरीज को चनहित कर सबसे अलग रखना, ताकि वो बाकी लोगों के कॉन्टाक्ट में ना आए और बाकी लोगों तके वाइरस फैले भी ना। ये हमारे देश में सालों से करते आ रहे हैं। जब भी किसी को चिकन पॉक्स हो जाए या बोलो तो माता निकल जाए। सबसे पहले उस पैशन को अलग कमरे में रखा जाता है। यानि कि आईसोलेशन में रखा जाता है। यही चीज कोरना वाइरस के केस में भी फॉलो की जा रही है। अब बताते हूं कि क्वारंटीन क्या है। अगर कोई भी इंसान वाइरस से संक्रमित देश या जगों से आया हो तो उसको 14 दिनों तक अलग जगा रखा जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कोरना वाइरस के सिंटम्स को सामने आने में 14 दिनों तक का समय लगता है। आपने सुना होगा जपान के डाइमेंड प्रिंसिस क्रूस की खानी किसी भी इंसान को 14 दिनों तक बाहर नहीं निकलने दिया गया था। अब बात करते हैं कि कॉरना वाइरस से संक्रमित होने के बाद वो पेशंट बाकी कितनी लोगों कॉरना वाइरस से संक्रमन्ट हो गया होगा। उन सब ही लोगों को ढूंडने की प्रोसेस को कॉन ट्रेसिंग कहा जाता है। याद है आपको दुबाई से आया वो software engineer जिसने बेंगलोर से हैदराबाद बस में ट्रावल किया था. सरकार ने उस बस में सफर करने वाले सभी यात्रियों को ट्रेस किया था. उमीद करती हूँ इस वीडियो के थुरू आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा. दोस्तों इतन हैं मेरी अगली वीडियो में.